हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विद्यालय प्रबंधन, School management. या मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है बीएड सेकेंड ईयर वालों के लिए। तो देख लेते हैं पहले इसका अर्थ। तो विद्यालय प्रबंधन से तात्पर्य उस संगठन से होता है जिसमें विद्यालय की विभिन्न क्रियाओं को चलाने के लिए प्रधानाध्यापक, निरीक्षक, शिक्षार्थी एवं जो भी कर्मचारी गण हैं वो आपस में मिलजुल कर शिक्षा की उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए कार्य करते हैं। विद्यालय प्रबंधन से आशय है विद्यालय के विशिष्ट उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए प्रयासों को नियोजित, नियोजित मतलब योजना बना करके, समन्वित, उनके बीच समन्वय स्थापित करके, अभिप्रेरित, उनको मोटिवेट करके एवं नियंत्रित करना, फिर उनको कंट्रोल करना तथा मानवीय एवं भौतिक स्रोतों में समन्वय स्थापित करना है। विद्यालय प्रबंधन के द्वारा शिक्षा की प्रक्रिया का संचालन करना होता है। विद्यालय प्रबंधन में प्रबंधक, प्रधानाचार्य, शिक्षक, कर्मचारी, छात्र, अभिभावक एवं जो भी भौतिक संसाधन हैं और शिक्षण प्रक्रिया आदि ये निहित हैं। आसान शब्दों में कहा जा सकता है कि विद्यालय में उपलब्ध भौतिक संसाधन एवं मानवीय संसाधन का समुचित उपयोग करना विद्यालय प्रबंधन कहलाता है। यहाँ पे भौतिक संसाधन का मतलब है जैसे पुस्तकालय, कमरा, सहायक सामग्री, खेल का मैदान, ये सारी चीज़ें भौतिक संसाधन में आती हैं। बात करें मानवीय संसाधन की तो इसमें अध्यापक, विद्यार्थी, अभिभावक, कर्मचारी, ये सब ये सब मानवीय संसाधन में आते हैं। तो भौतिक संसाधन एवं मानवीय संसाधन का समुचित उपयोग करना विद्यालय प्रबंधन कहलाता है। बात करें परिभाषा के बारे में तो हैरोल्ड कीजन के अनुसार इन्होंने कहा कि औपचारिक रूप से संगठित समूहों में सभी व्यक्तियों से मिलकर कार्य करवाने की कला ही प्रबंधन है। ओलिवर सेल्डन के अनुसार इनके अनुसार कहा गया कि प्रबंधन उद्योग यानी विद्यालय एवं शिक्षा की वह जीवनदायिनी शक्ति है जो संगठन को शक्ति देती है, उसे संचालित करती है और उसे नियंत्रित भी करती है। नेक्स्ट है विद्यालय प्रबंधन के कार्य। तो इसमें है विद्यार्थियों में आपस में मिलजुल कर कार्य करने की भावना को विकसित करना, विद्यार्थियों को सरकार के द्वारा सॉरी विद्यालय को सरकार के द्वारा मान्यता दिलवाना, विद्यार्थियों को समाज सेवा के कार्यों में भी लगाना, अध्यापक को उनकी योग्यता के अनुसार ही कार्य का विभाजन करना, विद्यालय के लिए धन को एकत्रित करना एवं उसका सही ढंग से सही तरीके से सदुपयोग करना, विद्यालय के लिए भवन बनवाना, क्रीड़ा स्थान, छात्रावास की भी व्यवस्था करना, विद्यालय की शिक्षण सामग्री जैसे चौक, डस्टर, उपकरण तथा प्रयोगशाला की भी व्यवस्था करना, शिक्षा विभाग के जो भी नियम एवं निर्देश हैं उनका भी सही तरीके से पालन करना, शिक्षा विभाग तथा अन्य विभागों से निकट संपर्क भी रखना। विद्यालय के प्रधानाध्यापक, अध्यापक तथा अन्य कर्मचारी को वेतन देना। नेक्स्ट है विद्यालय प्रबंधन के उद्देश्य। तो इसमें आता है विद्यालय में एक लाइब्रेरी की व्यवस्था करना, विद्यालय को चलाने के लिए कुशल प्रशासक की भी व्यवस्था करना, जो भी शिक्षण कार्यों के लिए आवश्यक उपकरण हैं उनकी व्यवस्था करना, टीम भावना का विकास करना, मतलब एक दूसरे के साथ मिलकर कार्य करें और जो भी उद्देश्य निर्धारित किए गए हैं उन उद्देश्यों को प्राप्त किया जा सके, तो टीम भावना का विकास करना, जटिल शैक्षिक कार्यों को सरल बनाना, मानवीय तथा भौतिक साधनों का उचित प्रयोग होना, मतलब जैसे पुस्तकालय या प्रयोगशाला है तो उसका विद्यार्थी उसका पूरा पूरा लाभ उठाएं, उसका यूज़ हो, तो मानवीय तथा भौतिक साधनों का उचित प्रयोग होना। शिक्षक तथा कर्मचारियों में आत्मविश्वास होना, उनमें आत्मविश्वास नहीं होगा तो वो कोई भी कार्य अच्छे से नहीं कर सकते, तो आत्मविश्वास होना चाहिए। विद्यार्थियों में होने वाले जो भी आय होते हैं और व्यय होते हैं उनका दैनिक हिसाब रखना। शिक्षा के जो भी आदर्श एवं उद्देश्य हैं उनकी जानकारी देना। विद्यालय को सामुदायिक केंद्र के रूप में बनाना। तो ये टॉपिक कंप्लीट हुआ।